आज हम लोग बात करेंगे प्रोजेक्ट सत्रह अल्फ़ा के बारे में, जिसको नीलगिरी क्लास का भी फ्रिगेट कहा जाता है, जिसका निर्माण कार्य भारत में Garden Reach Ship Builders and Engineers और मझगांव डॉक लिमिटेड के द्वारा किया जा रहा है। यह जो है फ्रिगेट शिवालिक क्लास फ्रिगेट का सक्सीजर है। लगभग इसकी जो लागत है चार हज़ार करोड़ प्रति फ्रिगेट के हिसाब से इसकी लागत होने वाली है और इस तरह की करीब सात फ्रिगेट भारतीय नौसेना के लिए बनाई जाने की योजना है। इसका करीब छः हज़ार छः सौ सत्तर टन विस्थापन क्षमता है साथियों। इसकी लंबाई एक सौ उनचास मीटर है। इसका इसकी ऊंचाई सत्रह दशमलव आठ मीटर है और गहराई लगभग इसकी नौ दशमलव नौ मीटर तक है। इसमें जो इंजन का इस्तेमाल किया जाता है, डीजल इंजन है, जिसमें डीजल इंजन के साथ साथ इसमें अमेरिका की General Electric L M two thousand five hundred engine का भी इस्तेमाल किया जाता है। इसकी रफ्तार बावन किलोमीटर प्रति घंटा है और इसकी जो रेंज बताई गई है वो रेंज ये है कि ये लगभग उन्नीस सौ किलोमीटर पर और साथ ही साथ बावन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यह तय कर सकता है और तीस से तैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे पर ही आराम से दस हज़ार दो सौ किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है। इसमें हेलीकॉप्टर के लिए लगभग जो है दो जगह दिए गए हैं, ये दो हेलीकॉप्टर ले जाने में सक्षम है। इसमें लगभग पैंतीस अधिकारियों सहित दो सौ छब्बीस सेलर सवार हो सकते हैं। इसके सेंसर और प्रोसेसिंग सिस्टम की बात करें तो इसमें I A I E L M two thousand two forty eight M F star S band ऐसा रडार, तो वहीं Indra L T R twenty five Lanja L band surface search radar होता है। सोनार के लिए इसमें बी बी ए एल का हमसा एम एन जी का रडार इस्तेमाल किया जाता है। तो वहीं इलेक्ट्रॉनिक युद्ध और डिकाय सिस्टम के बारे में इसमें डी आर डी ओ का शक्ति और ये चार कवच डिकॉय लॉन्चर ले जा सकता है इसमें, और ये दो मारीच टारपीडो काउंटर मेजर को भी ले जा सकता है। तो वहीं एयर डिफेंस के बारे में बात करें तो इसमें बत्तीस बराक एट ई आर और बत्तीस वी एल एस मिसाइलों को ले जाने की क्षमता है। एंटी सरफेस वारफेयर के बारे में बात करें तो ये आठ ब्रह्मोस एंटी शिप मिसाइलों को ले जा सकता है। तो वहीं पनडुब्बी विरोधी युद्ध के लिए यह दो ट्रिपल ट्यूब टारपीडो लॉन्चर वरुणास्त्र से लैस है। बंदूकों के बारे में अगर इसकी बात की जाए कैनन के बारे में तो मिलारा सेवेंटी सिक्स मिमी नौसैनिक बंदूक ये ले जा सकता है। इसमें दो एच एल ध्रुव को ले जाने की क्षमता है।